दोस्तों, यह है पांच से छह मिनट की वीडियो आपके ऑफिस में काम करने के बहुत सारे समय को बचाएगी। इससे आप एकदम सुपर कूल भी लगेंगे और आपका समय भी बहुत ज्यादा बचेगा। इस वीडियो में मैं आपको mail merge ऑप्शन के बारे में बताऊंगा जो कि एक्सेल और MS Word का इस्तेमाल करके होगा। एक साथ एक ही क्लिक पर अगर आपको मल्टीपल लोगों को ईमेल सेंड करना हो, उनके नाम के साथ, उन्हीं के एड्रेस के साथ, उन्हीं के नंबर के साथ, तो वो किस प्रकार से करेंगे। तो यहां पर mail merge का रोल प्ले होता है। साथ में आप mail merge की मदद से एक साथ एक ही समय पे मल्टीपल लेटर्स को अलग-अलग नाम से, अलग-अलग नंबर से, अलग-अलग एड्रेस से प्रिंट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी होने वाली है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कर सकते हैं, और साथ में इस फैमिली से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मेरे सामने एक्सेल की फाइल ओपन हुई है। यहाँ पर आपका जो पहला टॉप होगा, जो हेडर्स होंगे, वो आपके इंपॉर्टेंट है। सो, इससे ही आप आगे वाला जो काम करेंगे वो यहाँ पर डिपेंडेंट है। सो, यहाँ पर नेम, मोबाइल एड्रेस या कुछ भी नाम, पता या कुछ भी हिंदी या इंग्लिश आप कर सकते हैं। डाटा को आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं अपने हिसाब से, ज्यादा मूड नहीं मारेंगे। आगे बढ़ते हैं MS Word की तरफ। सो, यहाँ पर एक लेटर आप टाइप कर सकते हैं, वो हिंदी या इंग्लिश किसी भी तरीके का हो सकता है। और साथ में यहाँ पर देखिए, ध्यान से देखिए, मैंने यहाँ पर नाम का यानी कि नेम का थोड़ा सा गैप दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पर मैंने नेम नहीं लिखा हुआ है। इसी प्रकार से मोबाइल नंबर, एड्रेस या जो दो चार फील्ड है वो मैंने यहाँ पर नहीं लिखे हुए क्योंकि मैं उनको एक्सेल के फाइल से उठाने वाला हूँ। किस प्रकार से करेंगे वो आप देखिए। अब मुझे सिंपली करना क्या है कि मुझे यहाँ पर जाना है मेलिंग के ऑप्शन पर, ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। मेलिंग के जाने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा सिलेक्ट का ऑप्शन। इस सिलेक्ट के ऑप्शन पर जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा एक टाइप अ न्यू लिस्ट। आप चाहें तो यहाँ पर एक दोबारा से, जैसे कि आपने एक्सेल में डाटा फिल किया हुआ था, उसी डाटा को आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, न्यू लिस्ट बना सकते हैं, या फिर आप यूज एन एग्जिस्टिंग लिस्ट पर क्लिक कर सकते हैं, जो कि एक्सेल की लिस्ट आपके पास सेव होना चाहिए। अब ऐसे में मैंने यहाँ पर एक फोल्डर बनाया हुआ है। इस फोल्डर के अंदर मैंने एक्सेल की फाइल और MS Word की दोनों फाइल को एक ही फोल्डर पे रखा हुआ है, एक ही लोकेशन पर लिखा हुआ है। सो, चलते हैं MS Word पर वापस, सिलेक्ट पर क्लिक करते हैं, यूज एन एग्जिस्टिंग लिस्ट पर क्लिक करते हैं। Then मुझे उसी एड्रेस पर जाना है जहां पर मेरा वो फोल्डर था। सो डी ड्राइव के अंदर फॉर वीडियोस के नाम से मैंने एक फोल्डर बनाया। यहाँ पर मुझे जो मेरी एक्सेल की फाइल थी उसको मुझे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद मुझे यहाँ पर इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने आएगा सीट नंबर वन। अब ध्यान देंगे कि मेरी एक्सेल में यहाँ पर सीट एक नंबर बनी हुई थी। अगर मैं चाहता तो यहाँ पर सीट टू थ्री फोर फाइव भी हो सकती थी, लेकिन यहाँ पर मेरी सिर्फ और सिर्फ एक ही सीट है। तो सीट नंबर वन होने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है first row of data contains columns header. जो पहला रो का डाटा होगा उसे एक हेडर माना जाएगा। तो यहाँ पर टिक कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पर अनचेक भी कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पर टिक करके ओके कर देता हूं। अब सपोज कीजिए आपको यहाँ पर अपना नाम को लेके आना है, तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए सिंपली कर्सर से। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट मर्ज फील्ड, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। अब जो भी फील्ड आपके वहां पर थे यानी कि एक्सेल में थे, वही फील्ड आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब सपोज कीजिए मुझे यहाँ पर नाम चाहिए तो मैं नाम वाला फील्ड यानी कि नेम यहाँ पर ले लेता हूँ, कुछ इस प्रकार से आ जाएगा।
इसी प्रकार से मुझे अगर यहाँ पर एड्रेस चाहिए तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जाता हूँ इंसर्ट मर्ज फील्ड पर और दोबारा से यहाँ से एड्रेस ले लेता हूँ। अगर मुझे यहाँ पर मोबाइल नंबर चाहिए होता तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, इंसर्ट मर्ज फील्ड पर जाता हूँ और दोबारा से यहाँ पर मोबाइल ले लेता हूँ। अगर आप चाहते तो यहाँ पर इसका साइज भी बदल सकते थे और यहाँ पर आप चाहें तो इसका कलर भी बदल सकते हैं। होम पर चलते हैं, इसके कलर को मैं रेड कर देता हूँ इस प्रकार से। अब इतना करने के बाद आपको वापस से जाना है मेलिंग पर और यहाँ पर आपको मिलेगा प्रीव्यू रिजल्ट, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। सो यहाँ पर आपको पहले फील्ड का जो नाम, पता, मोबाइल नंबर जो भी होगा वो चेंज मिल जाएगा। देन आप यहाँ से इसे आगे बढ़ाकर इस प्रकार से अलग-अलग नंबर को देख सकते हैं। अब जब आपको लगे ये कंप्लीटली काम कर रहा है, सही से काम कर रहा है, फॉर्मेटिंग आप चेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप फिनिश एंड मर्ज पर क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन और मिलेंगे, इसके नीचे तीन ऑप्शन मिलेंगे कि आप चाहें तो इसे ईमेल के तरीके से सेंड कर सकते हैं, यानी कि मल्टीपल फील्ड को एक अलग-अलग ईमेल बनाकर अलग-अलग लोगों को सेंड कर सकते हैं, या फिर आप इन सभी को प्रिंट डॉक्यूमेंट भी कर सकते हैं। प्रिंट डॉक्यूमेंट जब आप क्लिक करेंगे तो यहां से आपसे पूछेंगे कि सारे पेज को, सारे फील्ड को आप करना चाहते हैं, सभी पेजेस को करना चाहते हैं तो अलग-अलग पेज बनेंगे ना, या फिर आप किसी एक करंट रिकॉर्ड को करना चाहते हैं, या फिर आप कोई पेज नंबर से किसी और पेज नंबर तक करना चाहते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो इस प्रकार से आप mail merge कर सकते हैं और अपने काम को आसान कर सकते हैं, समय को बचा सकते हैं। ऐसी ही वीडियोस मैं आपके लिए लेके आता रहता हूं। मोर एक्सेल से, MS Word से रिलेटेड आपको टिप्स एंड ट्रिक चाहिए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, इस फैमिली से जुड़िएगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, Jai Hind.